हेलो फ्रेंड्स, मैं avitej, आप देख रहे हैं avitej funworks and tech solution. Friends, ये आपको दिख रहा है samsung का a20 का सेट है और इसमें देखिए जो प्रॉब्लम है मैं आपको बताऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। दोस्तों इसमें जो है कि पहले ये सेट था, इसका पूरा का पूरा सब कुछ इसमें ओरिजिनल था और ये देखिए इसका original display है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सुपर एमोलेड डिस्प्ले है samsung का, जो कि आपको पूरा का पूरा कंप्लीट ग्लास बेस पे बना हुआ है। ये पूरा का पूरा जो है ग्लास बेस पे बना हुआ है, लेकिन जैसे ही इसका ये डैमेज हुआ दोस्तों, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ये screen यहाँ पे डैमेज हो गई है, डैमेज होकर टूट गई है। टूटने के बाद इस पर एक, एक कॉपी combo लगाई गई। नॉर्मल वे पे एक, अ, कस्टमर ने सस्ता screen लगवाया है। screen लगवाने के बाद इसको उसने क्या किया है, यहाँ पर जब ये इसको अपडेट मांग रहा था और उसने इसको अपडेट कर दिया। अपडेट करते ही देखिए मैं बता दूं, जैसे ही samsung के इस सेट को, इस डिवाइस को लोकल screen लगा के अपडेट किया है, उसके बाद ये डिवाइस जो है दोस्तों ऑन हो ही नहीं रही है। यहाँ पर देख लीजिए डिस्प्ले पे कुछ नहीं आ रहा है। अगर कभी-कभी आता भी है तो प्रॉपर वे में ये ऑन नहीं होता है। तो आप बताइए आप इसको कैसे ठीक करेंगे, क्योंकि अब आपका फ़ोन है, जबकि इसमें कॉपी screen लग चुकी है, आपके पैसे लग गए हैं, लेकिन आपको इसको ऑन करना है। तो ऑन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना होगा, बस जो आपका ये डैमेज screen है, ये देख रहे हैं, ये जो Samsung a20 का डैमेज screen है, इसको इससे कनेक्ट कर दीजिए। यहाँ पे इसको पूरा खोल के इसको इससे कनेक्ट कर दीजिए। कनेक्ट करने के बाद इसको ऑन करेंगे, यहाँ पर आपको वाइब्रेट करेगा अंगूठे से। उसके बाद ये आपका थोड़ी देर के बाद देखेंगे अंदर से ये ऑन हो जाएगा। आपको डिस्प्ले पे कुछ दिखाई नहीं देगा क्योंकि सुपर एमोलेड डिस्प्ले ब्लैंक हो जाती है बनने और टूटने को डैमेज होने के बाद, तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा। उसके थोड़ी देर बाद आप फिर इसको निकाल करके इसी screen को लगा करके फिर ऑन करेंगे तो ये डिवाइस जो है आपका ऑन हो जाएगा। तो दोस्तों लगाते ही देखिए यहाँ पे मैं बता दूँ कैसे क्या करना है। ये पीछे से खुला हुआ पैनल, ये आपका पैनल है। अब यहाँ पर आपका ये जो है डिस्प्ले जाता है, डिस्प्ले कनेक्ट होता है। अब इस पत्ते से इस डिस्प्ले को हम इस वाले डिस्प्ले को कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने के बाद हम इसको पावर बटन ऑन करेंगे। जब ऑन करेंगे थोड़ी देर बाद ये फ़ोन आपका जो है ऑन हो जाएगा अंदर से, और उसके बाद आप फिर से वही पुरानी वाली डिस्प्ले लगा करके इसको ऑन करेंगे तो आपको जो है फ़ोन ये ऑन हो जाएगा। तो देख लीजिए कि कॉपी combo लगाते ही samsung जो है अपडेट करने पर आपका हो सकता है कि फ़ोन हैंग करने लगे, फ़ोन ऑन ही ना हो। इसलिए मैं आपको जो है प्रॉपर वे में बोलूँगा कि अगर आप डिस्प्ले लगवाने जा रहे हैं samsung जैसे सेटों में तो आपको उसका original combo ही लगवाना चाहिए। दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन मेरी अच्छी लगी हो, मेरी वीडियोस को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए, जिससे कि और भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकूं। तो मेरे वीडियोस को देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए चैनल को जल्दी जल्दी। धन्यवाद दोस्तों।